Hello friends, welcome to Dhiman Rajesh Dhiman YouTube channel and Facebook page. Friends, आज की वीडियो में
ऐसे फंक्शन की differentiation सीखेंगे जो लॉग लेने के बाद होगी, मतलब exponential function, logarithmic function, trigonometric function और इनवर्स trigonometric फंक्शन की differentiation with the help of log. मैंने इससे पहले भी differentiation के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं, आप चाहें तो अपनी क्वेरी का सोल्यूशन प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं।
आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो इस क्वेश्चन के साथ।
हमारा पहला क्वेश्चन है, if y is equal to cos x into cos 2x into cos 3x, then differentiation of y with respect to x is। तो इस टाइप के क्वेश्चन में देखिए, हम सबसे पहले इसका log ले लेंगे। तो हम क्या करेंगे, यहां पर लिखेंगे taking log on both side. So हमें क्या मिलेगा, log y is equal to log of, ये सारे का सारा फंक्शन हम यहां लिख देंगे। अब हमारे पास फॉर्मूले हैं log के, because log of m n p ये बराबर होता है log m plus log n plus log p। तो देखिए इसको फिर इस तरह से लिखेंगे, log cos x plus log of cos 2x, फिर लास्ट में आएगा plus log of cos 3x और यहां रहेगा log y। अब ये अलग अलग टर्म हो गई और इसकी differentiation हमें पता है, तो हम आगे लिख सकते हैं differentiating with respect to x। तो यहां से क्या मिलेगा, log y की differentiation, log x की होती है वन बाई एक्स, तो log y की होगी वन बाई y, लेकिन जो y बचेगा उसकी differentiation भी लिखेंगे विद रिस्पेक्ट टू x, तो ये आएगी d y over d x. यहां पर अगर x लिखा जाता है तो उसकी differentiation भी हम ऐसे ही लिखते हैं, d d x of x, वो एक होती है इसलिए हम वन बाई एक्स ही लिखते हैं। अब इसकी differentiation देखिए, अगर इसको हम सिर्फ x एज्यूम करें तो ये आएगा वन ओवर एक्स, लेकिन यहाँ पर x की जगह cos x है तो यहाँ लिखेंगे हम cos x। फिर अगले स्टेप में log को हटा देंगे, बाकी बचेगा सिर्फ cos x, तो उसकी derivative, derivative of cos x। इसी तरह से यहां पर यह आएगा डिनोमिनेटर में वन ओवर log की डेरिवेटिव, log x की डेरिवेटिव होती है वन बाई एक्स, तो यहां log cos 2x की डेरिवेटिव होगी one over cos टू एक्स, फिर अगले स्टेप में मल्टीप्लिकेशन करेंगे बिना लॉग के, मतलब कोस टू एक्स, फिर प्लस यहां से भी इसी तरह one over cos three x into derivative आएगी without log cos three x की। अब देखिए अगले स्टेप में यहां से वन बाई बाई को हम दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे तो यहां हो जाएगा बाई, ये बाई हम इस साइड ले आए, तो आगे one over cos x into इस कोस एक्स की डेरिवेटिव होगी minus sine x plus one over cos two x into इस कोस टू एक्स की derivative minus sine two x. अब डेरिवेटिव बचेगी टू एक्स की, तो अगले स्टेप में हम इसकी डेरिवेटिव करेंगे, डेरिवेटिव ऑफ टू एक्स। देखिए यहां भी वैसे ही होना था, इनटू डेरिवेटिव इस एक्स की बिना इस कोस की, कोस एक्स की डेरिवेटिव हो चुकी है, अब बिना कोस के मतलब एक्स, तो उसकी डेरिवेटिव वन आनी है, इसलिए हम नहीं लिखते हैं। आगे यहां से आगे चलते हैं, one over cos three x into, अब कोस थ्री एक्स की डेरिवेटिव वो होगी minus sine three x into derivative आएगी बिना कोस के, मीन्स थ्री एक्स की, ऐसे। अब अगले स्टेप में हम y की वैल्यू यहां पर पुट कर देंगे, और y की वैल्यू क्या है, cos x, cos two x, cos three x, तो cos x, cos two x, cos three x, ये आ गई y की वैल्यू यहां पर। और इसके बाद देखिए इसको सिंप्लीफाई भी करते चलना है, minus sine x over cos x हमने लिखा टेंजेंट एक्स, और इसकी डेरिवेटिव एक, इसलिए आगे लिखने की जरूरत नहीं है। फिर यहां से minus sine two x over cos two x, ये मिलेगा टेंजेंट टू एक्स, लेकिन इसकी डेरिवेटिव आएगी टू, तो हमने लिखा टू यहां पर। आगे माइनस बाहर sine three x over cos three x, हमें मिलेगा टेंजेंट थ्री एक्स, लेकिन इसकी डेरिवेटिव थ्री मिलेगी, वो मैंने लिख दिया यहां पर, और ये आंसर आ गया हमारा। हम इसी क्वेश्चन के आंसर को यहां से इस तरह भी चेंज कर सकते थे, जैसे cos x, cos two x, cos three x के साथ जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये देखिए ये कोस एक्स इसके साथ कैंसिल हो जाता, यहाँ पर ये कोस टू एक्स यहाँ कैंसिल हो जाता, और ये कोस थ्री एक्स इसके साथ कैंसिल हो जाता, मतलब स्टेप वाइज। तो हमें क्या मिलता, minus sine x, cos two x, cos three x, इस तरह से सारी की सारी टर्म अलग अलग हो जाती अगर हम इसके साथ मल्टीप्लाई कर दें अंदर तो।
हमारा अगला क्वेश्चन है, if y is equal to root of x minus one, x minus two over x minus three, x minus four, x minus five, then d d x of y means differential of y। तो हम क्या करेंगे, देखिए ये कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, लेकिन जब हम log के साथ इसको अटेम्प्ट करेंगे तो ये क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा। तो हम यहाँ से शुरू करेंगे इसको, यहाँ लिखेंगे taking log on both side. तो यहाँ से log y is equal to log of जो भी दिया है हमें वो हम इस तरह से लिख देंगे, x minus one, x minus two, x minus three denominator में, x minus four and x minus five. अब हमारे पास जो भी फॉर्मूले हैं log के, तो हमारे पास पहला फॉर्मूला है log m power n, जो बराबर होता है n बाहर आ जाता है, जो पावर है यहाँ पर पावर इधर से हट के बाहर आ जाएगी और log m आएगा। तो यहाँ से log y is equal to, अब देखिए हमने ये फॉर्मूला कैसे यूज करना है, यहाँ पर एक्चुअल में ये रूट जो लिखा है इसका मतलब है पावर वन बाई टू, तो ये पावर बाहर आएगी इस तरह से log, और आगे जो भी लिखा है वो वैसे का वैसा ही लिख देना है। अब अगला फॉर्मूला log का, log m over n, ये बराबर होता है log m minus log n। तो यहां से log y is equal to half, और ये log m लिखेंगे, m क्या आएगा, m आएगा जो न्यूमिनेटर में लिखा गया है x minus one x minus two इकट्ठा आएगा यहाँ तक, फिर माइनस ये सारे के सारा डिनोमिनेटर में है तो ये log n बनेगा, log x minus three x minus four x minus five. अब अगला फॉर्मूला log का जो है log m n p, और वो बराबर होगा log m plus log n plus log p। जब भी नंबर मल्टीप्लाई हो और log लिया गया हो तो हर नंबर का इंडिविजुअल log आएगा और प्लस लिखा जाएगा। तो यहां क्या लिखा जाएगा, half into log m plus log n, Log m plus log n minus, अब देखिए यहां भी यही फॉर्मूला यूज होगा, तो हम इसको लिखेंगे यहां से log x माइनस थ्री फिर प्लस, लेकिन यहां पर माइनस है तो सारी की सारी टर्म अब माइनस बन जाएंगी, log x माइनस फोर, हम चाहें तो इसको ऐसा लिख सकते हैं प्लस फिर log x माइनस फाइव। अब जब माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सारी टर्म माइनस आएंगी, यहां भी माइनस और यहां भी माइनस, इस तरह से ऐसे। तो हमें क्या मिलेगा, log x minus one plus log x minus two minus log x minus three minus log x minus four minus log x minus five. अब इसके बाद ये सिंपलेस्ट फॉर्म में आ गया, इसकी differentiation कर सकते हैं। तो हम लिखेंगे differentiating with respect to x, with respect to x on both side. तो हमें क्या मिलेगा, यहां से देखिए, यहां log y की differentiation one over y into d y over d x, फिर हाफ कांस्टेंट है बाहर रहेगा। अब इसकी हर स्टेप में अलग अलग differentiation है, तो पहले इसकी log के आगे x डिनोमिनेटर में चला जाता है, तो वन ओवर ये सारे का सारा नंबर डिनोमिनेटर में रहेगा, x minus one into x minus one की differentiation वो वन होगी, इसलिए हम नहीं लिखेंगे, प्लस यहां x माइनस टू डिनोमिनेटर में चला जाएगा, one over x minus two, फिर differentiation होगी x माइनस टू की, वो सिर्फ वन रहेगी, इसलिए हम इसको आगे नहीं लिखेंगे, माइनस यहां से फिर one over x minus three into one minus, यहां भी डिनोमिनेटर में one over x minus four minus one over x minus five. अब इस y को हम यहां ले जाएंगे, तो अगले स्टेप में जब हम यहां से इस y को हटाएंगे तो ये y यहां पर मल्टीप्लाई हो जाएगा, मतलब y ओवर टू। तो हम ऐसा लिखेंगे one by two into y की वैल्यू, और y की वैल्यू क्या है, रूट के अंदर x minus one x minus two और डिनोमिनेटर में है x minus three x minus four x minus five, और विद इन ब्रैकेट यही टर्म हम दोबारा लिख देंगे, one over x minus one plus one over x minus two, जो डिनोमिनेटर में टर्म है वो माइनस आ जाएंगी, one over x minus three minus one over x minus four minus one over x minus five, और ये आंसर होगा इस क्वेश्चन का।
हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर लिखा है log x power cos x। देखिए यहाँ पर भी पावर वेरिएबल है, तो हम क्या करेंगे, दोनों तरफ log ले लेंगे। तो हम लिखेंगे taking log on both side. So हमें मिलेगा log of y is equal to log of जो हमें दिया है उसका log ले लेंगे। और देखिए जब log का फॉर्मूला लगाएंगे तो ये टर्म सबसे आगे आ जाएगी, cos x into आगे log of log x ऐसे लिखा जाएगा। अब इसके बाद देखिए ये दो टर्म हो जाएंगी, एक टर्म ये और दूसरी ये हो जाएगी। तो अब हम इसकी differentiation करेंगे, differentiating with respect to x on both side. तो यहाँ से हमें इसकी differentiation करेंगे तो ये मिलेगा one over y into d y over d x. फिर प्रोडक्ट रूल से first function into differentiation of log of log x plus second function log of log x into differentiation of cos x जो है फर्स्ट फंक्शन। और जब हम आगे सोल्व करेंगे तो differentiation log of log x की, देखिए सबसे पहले इस log की होगी फिर इसकी, तो पहले वाले log की differentiation आएगी, जो यहाँ पर लिखा है वो डिनोमिनेटर में आएगा, मतलब one over log x into, अब इस log की differentiation रह जाएगी तो derivative of log x plus log of log x into cos x की डेरिवेटिव होगी माइनस साइन एक्स। देखिए ये जो y था वो जब यहाँ से हट जाएगा तो हमें मिलेगा d y over d x, और यहाँ पर y की वैल्यू हम पुट कर देते हैं डायरेक्ट, जो होगी log x power cos x। और देखिए यहाँ ऊपर था हमारे पास cos x और डिनोमिनेटर में आ गया log x। अब log x की differentiation वो आएगी one by x plus log of log x, लेकिन यहाँ पर sin x भी आ गई, तो मैं सबसे पहले sin x को लिख देता हूँ, मतलब यहाँ पर माइनस हो जाएगा, minus sine x into log of log x, और ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है y is equal to x power x minus two power sine x। देखिए यहाँ पर बीच में माइनस साइन इन्वॉल्व हो गया, मतलब ये दो टर्म हो गई एडिशन या सब्ट्रैक्शन के साथ। यहाँ पर माइनस है मतलब सब्ट्रैक्शन, अगर एडिशन होता तब भी हमने दो टर्म इसको एज्यूम करना था। तो हमने यहाँ पर log लेने से पहले इसको सेपरेट करना है क्वेश्चन को दो क्वेश्चन में। तो हम क्या करेंगे, हम सपोज कर लेंगे let u is equal to, जब भी प्लस या माइनस आए तो हम इसी तरह से किया करेंगे, फर्स्ट जो टर्म है उसको u suppose कर लेंगे, x power x, and जो सेकंड टर्म है उसको हमने b रख लिया 2 पावर साइन x को। तो यहाँ देखिए अगर हम इसको 1 एज्यूम करें तो 1 क्या मिलेगा हमें, 1 की वैल्यू हो जाएगी y is equal to u minus v। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, अब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें मिलेगा dy over d x, यहाँ d u over d x minus d v over d x. इसको हम लिखेंगे इक्वेशन नंबर 2। अब हमारा अगला काम है यहाँ पर ये differentiation करना, मतलब इस फंक्शन की विद रिस्पेक्ट टू एक्स और इसकी भी विद रिस्पेक्ट टू एक्स और यहाँ पर पुट करेंगे। तो अगला काम हम यहाँ से शुरू करेंगे। तो अब देखिए यहाँ से u x power x, तो अब क्या करेंगे, फिर से क्वेश्चन पहले क्वेश्चन के जैसा हो गया, taking log on both sides. तो यहाँ से हमें मिलेगा log of u is equal to log of x power x। अब ये देखिए फिर से वही फॉर्मूला log m power n, जो बाहर मिलेगा हमें n, तो मिलेगा n log m, तो यहाँ से x into log x और यहाँ मिलेगा हमें log u। अब देखिए ये फर्स्ट फंक्शन हो गया, ये सेकंड फंक्शन हो गया। अब हम differentiation कर देंगे विद रिस्पेक्ट टू x, तो क्या मिलेगा यहाँ से 1 over u into d u over d x. तो यहाँ से देखिए अब ये फर्स्ट फंक्शन एक सेकंड, तो फर्स्ट फंक्शन फिर differentiation ऑफ सेकंड जो है log x plus second function log x है और फर्स्ट फंक्शन है x जिसकी differentiation x लिखी जाएगी। अब देखिए यहाँ इस लाइन के बाद मैं यहाँ लिख रहा हूँ, तो left hand side as it is लिखा मैंने और राइट हैंड साइड में x into log x की डेरिवेटिव आएगी 1 by x plus log x और इसकी डेरिवेटिव हो जाएगी 1। फिर इस u को मैं यहाँ से हटा दूंगा u से मल्टीप्लाई करके, तो जब u से मल्टीप्लाई करूँगा तो u यहाँ आ जाएगा और यहाँ से हट जाएगा। तो यहाँ क्या मिलेगा मुझे, यहाँ मिलेगा सिर्फ du over d x। देखिए du over d x और u, u ये है x power x into ये x, x खत्म हो गया, 1 प्लस हमें मिला log x, क्योंकि ये u मैंने यहाँ लिख दिया है, तो ये इक्वेशन नंबर 3 हो गई जो यहाँ पर पुट की जाएगी बाद में। अब देखिए अब हम differentiation करेंगे v की, जो है 2 पावर sine x. तो यहाँ पर देखिए ये फॉर्मूला है हमारे पास, अगर हमने a power x की differentiation करनी हो तो वो होगी a x into log a। तो यहाँ पर भी वैसे ही होगा d v over d x, क्योंकि बेस जब कांस्टेंट होता है तो वैसे ही लिखा जाता है differentiation के लिए two power sine x into, अब आगे लिखेंगे log 2। और इसके बाद देखिए अब differentiation बचेगी जो पावर है साइन एक्स, उसकी भी differentiation करनी पड़ेगी। तो साइन एक्स की differentiation हो जाएगी अगले स्टेप में कोस एक्स। अब इसको लिख दिया मैंने, इसको लिखा मैंने इक्वेशन नंबर 4। अब 3 की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे और 4 की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे। जब हम दोनों वैल्यूज पुट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए मैं यहाँ से आगे लिख रहा हूँ, तो फिर यहाँ से हमें d y over d x की वैल्यू मिलेगी। D u over d x की वैल्यू हमने निकाली थी x power x और ब्रैकेट में था वन प्लस log x और माइनस। अब d v over d x की वैल्यू देखिए अभी हमने निकाली है और वो थी two power sine x into log of base जो 2 था, फिर differentiation की थी पावर की कोस एक्स, और यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर है।
और आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बुक्स या कोई और स्टडी मटेरियल खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे स्टोर का लिंक दिया गया है, आप वहां से हैवी डिस्काउंट के ऊपर स्टडी मटेरियल परचेज कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन,
हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर लिखा है x plus three square into x plus four cube x plus five power four, इसकी differentiation. तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करने के लिए log ले लेंगे। तो हम लिख देंगे यहाँ पर taking log on both side. जब log लेंगे तो यहाँ हमें मिलेगा log y और आगे log के आगे ये सारा जो फंक्शन दिया है हमें वो लिखा जाएगा। अब देखिए इसको अगर हम m मान लें, इसको n मान लें और इसको p मान लें, तो हमारे पास एक रूल है log का, log m n into p, ये बराबर होता है log m plus log n plus log p। तो यही फॉर्मूला हम यहाँ पर यूज करेंगे, हमें मिलेगा log y is equal to log of x plus three square plus log of x plus 4 cube plus log of x plus 5 power 4। पहले ये लिखेंगे, फिर ये लिखेंगे और इसके बाद ये लिखेंगे प्लस करके।
अब इसके बाद देखिए एक और log का फॉर्मूला है log m power n। जब पावर होती है तो वो पावर बाहर आ जाती है और लिखा जाता है n log m। तो यहाँ पर भी तीनों केसेस में पावर है, पावर बाहर आ जाएगी और फिर ये लिखा जाएगा इस तरह से two log x plus three plus power यहाँ से बाहर two log x plus four, फिर यहाँ से भी पावर बाहर फोर log x plus five और यहाँ रहेगा log y। अब देखिए ये सिंप्लीफाई हो गया। अब हम क्या करेंगे, दोनों तरफ differentiation करेंगे, differentiating with respect to x on both side. जब differentiation करेंगे तो ये जो कांस्टेंट हैं तीनों केसेस में ये बाहर रहेंगे और ये ये और यहाँ पर ये और ये, इनकी differentiation हो जाएगी log x treat करके। और log x की differentiation क्या होती है, वन बाई एक्स। फिर जो x रहेगा अकेला उसकी differentiation इस केस में तीनों ही केसेस में वन रहेगी। तो आगे हम इस तरह से करेंगे। तो जब हम differentiation करेंगे तो यहाँ से मिलेगा हमें वन ओवर वाई, फिर वाई की differentiation, पहले log की फिर y की, one over y into d y over d x, फिर टू कॉन्स्टेंट है। अब log, log की differentiation होती है log x की वन बाई एक्स, तो यहाँ पर जो x है वो डिनोमिनेटर में चला जाएगा। अब x plus three की differentiation एक प्लस थ्री, फिर से log x plus four की differentiation आएगी one over x plus four, फिर सिर्फ x plus four की differentiation वन। इसी तरह से आगे four into one over log x plus five की one by five into one रहेगी। अब इस वन का हमारे क्वेश्चन में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है तो इस वन को हम यहीं से हटा देते हैं। अब इसके बाद देखिए ये जो बाई लिखा है यहाँ पर, इस बाई को हम यहाँ ले जाएंगे राइट हैंड साइड में बाई से मल्टीप्लाई करके। तो जब बाई से मल्टीप्लाई करके तो बाई यहाँ आ जाएगा इस तरह से और यहाँ से हट जाएगा। उसके बाद हम बाई की वैल्यू पुट कर देंगे। बाई की वैल्यू है x plus three square, x plus four cube, x plus five power four और ब्रैकेट में two over x plus three plus three over x plus four plus four over x plus five. अब हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना चाहें तो ये जो पहली टर्म है ब्रैकेट के बाहर, इससे हर टर्म को हम मल्टीप्लाई कर देंगे, जिससे पहली टर्म में x plus three यहाँ से ख़त्म हो जाएगा और यहाँ इसकी पावर एक कम हो जाएगी। तो यहाँ से हमें मिलेगा x plus three
फिर x plus four cube x plus five power four. अब इसी टर्म से, इसी टर्म से इस टर्म को मल्टीप्लाई होगा, तो x plus फोर यहाँ से ख़त्म हो जाएगा, यहाँ से इसकी एक पावर कम हो जाएगी, तो हमें मिलेगा x plus three square into x plus four square into x plus five power four. आगे लास्ट टर्म, अब इसी टर्म के साथ यहाँ भी मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ x plus फाइव ख़त्म हो जाएगा और यहाँ एक पावर कम हो जाएगी, तो हमें मिलेगा x plus three square x plus four cube x plus five, एक पावर कम होके थ्री रह जाएगी, और यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा।
हमारा अगला क्वेश्चन है, if y is equal to x plus one by x power x plus x power one plus one by x, then its differential we have to find. देखिए यहाँ भी बीच में प्लस है और पावर वेरिएबल है, तो इसको सबसे आसान तरीका है पहले u and v में, मतलब दो क्वेश्चन में इसको सेपरेट करना और फिर log के साथ इसकी डिफ्रेंशिएट करना। तो हम क्या लिखेंगे, पुट ये सारे का सारा u के बराबर, u is equal to x plus one by x power x and ये v के बराबर, v is equal to x power one plus one by x. अब हम ये वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे तो y is equal to u plus v मिलेगा। फिर इसकी डिफ्रेंशिएट कर देंगे, फिर इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे विद रिस्पेक्ट टू x और हमें मिलेगा dy over d x is equal to d u over d x plus d v over d x. इसको हम इक्वेशन नंबर एक लिखेंगे। अब यहां से शुरू करेंगे v u, तो u है x plus one by x power x, variable power है तो हम log ले लेंगे, log दोनों तरफ, और हमें log का फॉर्मूला पता है, log of m power n is equal to n log m। तो यहां से क्या मिलेगा, log u is equal to log of x plus one by x power x। फिर इसको, इस x को हम हटा के आगे लिख देंगे, तो मैंने यही लिख दिया है x इंटू log ऑफ, ये यहां से हट जाएगा। अब देखिए यहां से एक टर्म ये हो गई और एक ये हो गई। अब हम इसकी differentiation कर सकते हैं, तो लिखेंगे differentiating with respect to x on both side.
जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो फॉर्मूला log u की differentiation वन बाई you होगी into d u over d x. फिर प्रोडक्ट रूल से, प्रोडक्ट रूल हमें पता है, फर्स्ट फंक्शन की differentiation into second function as it is plus second function की differentiation first as it is. हम ऐसा लिखेंगे, पहले first function as it is लिखेंगे, फिर जो सेकंड फंक्शन है जो यहां पर आएगा log of x plus one by x उसकी differentiation प्लस फिर log of x plus one by x को एज इट इज लिखेंगे, लेकिन दूसरे फंक्शन की differentiation करेंगे जो है x। ऐसे देखिए यहां से, तो आगे one over u into d u over d x, x into इसकी differentiation क्या आएगी, देखिए यह है log ऑफ, ये सारा x एज्यूम कर लें तो ये सारे का सारा डिनोमिनेटर में चला जाएगा इस तरह से x plus one by x into, अब ये log हट जाएगा और differentiation बिना log के x plus one by x की plus log of x plus one by x into इसकी differentiation तो वन है, ये हम ऐसे लिखेंगे। अब इस u को मैं यहां ले जाऊंगा तो यहां मिलेगा हमें d u over d x, यहां मिलेगा हमें u फिर x और डिनोमिनेटर में ये आएगा x plus one by x. इसकी differentiation देखिए, x की फिर वन बाई एक्स की, तो x की differentiation तो वन होगी और वन बाई एक्स की differentiation हमें पता है one over x square denominator में, plus log of x plus one by x. अब u की वैल्यू हमने पुट कर देनी है, तो यहां मिलेगा हमें x plus one by x power x, और इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। जब यहां सिंप्लीफाई करेंगे इसको तो x ओवर यहां एलसीएम ले लेंगे तो x आएगा और यहां से मिलेगा x square plus one into, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ x स्क्वायर और यहाँ से मिलेगा x square minus one plus ये एज इट इज लिखा जाएगा log x plus one by x. अब देखिए ये x ये इसके साथ कट गया और ये x इसके साथ कट गया, हमारे पास क्या बचेगा यहां से x square minus one over x square plus one. तो मैं इसको यही लिख देता हूं X square minus one over x square plus one, और ये आएगी d u over d x की वैल्यू। इसको हम इक्वेशन नंबर दो लिख देते हैं। अब जो हमारा v जिसको हमने सपोज किया था, ये देखिए इसको हमने v सपोज किया था, तो यहां से शुरू करेंगे। V is equal to x power one plus one by x, इसकी differentiation. V की differentiation कैसे करेंगे? X power one plus one by x, variable power है इसलिए सबसे पहले हम log ले लेंगे, taking log on both side. जब log ले लेंगे तो यहां हमें मिलेगा log v is equal to log of x power one plus one by x. उसके बाद हमने फॉर्मूला यूज करना है log m power n, जो होगा n log m। अब देखिए यहां से ये पावर बाहर आ जाएगी, one plus one by x into log x मिलेगा, यहां रहेगा log v। अब देखिए ये फर्स्ट फंक्शन एज्यूम करेंगे और इसको सेकंड, फिर हम इसकी differentiation करेंगे प्रोडक्ट रूल से, differentiating it with respect to x. तो हमने प्रोडक्ट you product rule use करना है और यहां हमें मिलेगा one over v into d v over d x. और यहां देखिए पहले first function as it is लिखेंगे and multiplying it with differentiation of second function plus now writing second function as it is and multiply it with the differentiation of first function. So यहां पर देखिए ये v जो है मैं इसको यहां ले जाता हूं, तो यहां रहेगा dv over dx और v यहां आ गया। यहां से जब सोल्व करेंगे तो x आएगा और x प्लस वन इससे मिल गया, ये लिखा मैंने इनटू इसकी derivative one by x plus log x into इसकी डेरिवेटिव देखिए वन की जीरो और वन बाई एक्स की minus one over x square, x square denominator में आएगा। अब देखिए इस x को और इस x को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां मिलेगा हमें एक्स स्क्वायर, यहां भी एक्स स्क्वायर है, यहां भी एक्स स्क्वायर है, हम एक्स स्क्वायर एलसीएम ले लेंगे तो हमें मिलेगा एक्स स्क्वायर और यहां से x प्लस वन, फिर ये माइनस बाहर निकलेगा तो हमारे पास रहेगा log x।
इस तरह से। और v, जो v है हमने इसकी वैल्यू रखी है x power one plus one by x, और ये है d v over d x. Three mark कर लिया, तो putting the values of two and three in one, तो वन में जब पुट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, d y over d x जो हमने निकालना है उसका आंसर क्या मिलेगा। देखिए हमने d u over d x निकाला है, ये देख लीजिए, ये निकाला है हमने x plus one by x power x, और यहाँ पर था x square minus one over x square plus one, आगे log x plus one by x, ये है d u over d x. अब d v over d x ये वैल्यू है, तो ये यहाँ पर पुट कर लेंगे और ये हमें मिलेगा फिर इस तरह से, और ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा।
और अगले क्वेश्चन पर चलने से पहले फ्रेंड्स आपको एक सूचना देना चाहता हूं कि आप, आपका कोई भाई बहन या आपका कोई साथी किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए हमारा चैनल है एग्जाम क्रैकर। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इससे आप रीजनिंग के शॉर्ट ट्रिक्स, मैथ्स के शॉर्ट ट्रिक तथा जीके से रिलेटेड वीडियो देख सकते हैं। आप किसी भी अपने चाहने वाले को ये चैनल जरूर रिकमेंड करें। अब आगे बढ़ते हैं।
हमारा अगला क्वेश्चन है y is equal to log x power x plus x power log x। देखिए यहाँ भी बीच में प्लस है, तो जब भी बीच में प्लस या माइनस आए हम इसको दो पार्ट में सेपरेट कर देंगे। तो हम पहले लिखेंगे let u is equal to first part जो है log x power x and जो सेकंड पार्ट है जो x power log x है उसको हम b के बराबर सपोज कर लेंगे, x power log x। तो y की वैल्यू क्या मिलेगी हमें, y मिलेगा u plus v, जिसकी differentiation करेंगे हम विद रिस्पेक्ट टू x, तो dy over d x हमें मिलेगा d u over d x plus d v over d x. इसको हमने दो नंबर रख लिया और ये था एक नंबर। अब हम क्या करेंगे, इस u के साथ इसकी differentiation निकालेंगे और इस b से d b की, इस v से यहाँ पर dv over d x मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर जो u है यहाँ से हमने शुरू किया और फिर क्योंकि पावर वेरिएबल है तो इसको हम log से हटा देंगे, taking log on both side.
तो यहाँ से हमें मिलेगा log u is equal to log of log x power x, और ये बाद में मिलेगा हमें log ऑफ u, फिर ये पावर जैसे हमने पिछले क्वेश्चंस में फॉर्मूले यूज किए हैं, log m power n, power बाहर आ जाती है तो x बाहर आ गया और हमारे पास बचेगा log ऑफ log x। ये देखिए इसके बाहर आ गई पावर, ये x यहाँ आ गया, तो x into log of log x। अब हम differentiation करेंगे इसकी, तो इसकी differentiation करेंगे, लिखेंगे differentiating with respect to x। तो u की पहले log u की differentiation वो आएगी वन ओवर you, फिर u की du over x। आगे ये फर्स्ट फंक्शन हो जाएगा, ये सारा सेकंड फंक्शन हो जाएगा। तो प्रोडक्ट रूल से फर्स्ट फंक्शन फिर differentiation of second, second function है log ऑफ log x, आगे plus second log of log x into differentiation आएगा x का, जो है फर्स्ट फंक्शन। अब इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, d u over d x, one by u साथ में रहेगा। अगर हम चाहें तो इसको यहाँ से हटा के यहाँ लिख सकते हैं इस तरह से। अब आगे x, फिर इसकी differentiation पहले log की आएगी फिर log x की, तो जो पहले वाला log है उससे हमें मिलेगी इस log को डिनोमिनेटर में रख के, तो वो आएगा वन ओवर log x, अब into derivative of log x, क्योंकि इसकी डेरिवेटिव तो अभी हुई नहीं है, इसकी डेरिवेटिव अभी नहीं हुई, तो ये अगले स्टेप में करेंगे, plus log of log x as it is लिखा जाएगा इनटू इसकी डेरिवेटिव वन, तो ये ऐसे लिख दिया मैंने। अब अगले स्टेप में यहाँ से इसकी डेरिवेटिव करेंगे, तो अब देखिए अब हमें मिलेगा d u over d x, फिर इस u की वैल्यू भी हम पुट कर देंगे जो आएगी log x power x into आगे x, डिनोमिनेटर में log x है देखिए। अब इसकी डेरिवेटिव, इसकी डेरिवेटिव आएगी one by x plus log x. अब इस x को हम यहाँ एडजस्ट कर सकते हैं ऐसे, तो हमें अल्टीमेटली यहाँ से क्या मिलेगा, यहाँ से हमें मिलेगा वन ओवर log x, और इसको हम ई नंबर दे देंगे। इसके बाद हम v की डेरिवेटिव करेंगे यहाँ से। अब v देखिए, v है x power
log x. तो यहाँ से हम फिर वैसे ही करेंगे taking log on both side. जब दोनों तरफ log लेंगे तो हमें मिलेगा log v is equal to log of x power log x। फिर हम फॉर्मूला यूज करेंगे log m power n, जो होगा n log m। तो यहाँ से हमें मिलेगा log v is equal to ये पावर यहाँ चली जाएगी बाहर, log x into log x। तो यहाँ log x into log x, log x whole square हो जाएगा। अब देखिए मैं इस log x square को हटा के यहाँ लिख देता हूँ। अब इसके बाद हम करेंगे इसकी differentiating, differentiating with respect to x। तो जब हम डिफ्रेंशिएटिंग करेंगे तो यहाँ से मिलेगा one by v and d v over d x. फिर अब देखिए पावर कांस्टेंट हो गई, अब हमें log लेने की ज़रूरत नहीं है, तो पावर बाहर लिखेंगे, फिर एक पावर कम कर दी और डेरिवेटिव लिखी साथ में बेस की log x की। तो अगले स्टेप में log x की डेरिवेटिव होगी वन बाई एक्स। हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं two log x over x। देखिए ये v जो है ये भी हमने यहाँ पर ले जाना है, तो यहाँ से इस v को हटा के हम यहाँ लिखेंगे और इस v की वैल्यू क्या है, देखिए इस v की वैल्यू है ये x power log x। अब ये x हम यहाँ से हटा के, देखिए x की पावर log x है, तो ये पावर हम यहाँ से हटा के, बेस से हटा के इसकी पावर एक माइनस कम कर देंगे, ऐसे एक पावर कम कर देंगे। तो यहाँ से हमें मिलेगा two log x into x की power log x minus one. देखिए ये यहाँ पर पावर में है, अब इसको हम चार नंबर दे देंगे। तो इक्वेशन नंबर तीन और चार से ये वैल्यू और ये वैल्यू हम पुट कर देंगे, तो हमें क्या मिलेगा, d y over d x की value d u over d x. ये हमने निकाला था देखिए इक्वेशन नंबर तीन में log x power x और ब्रैकेट में था हमारे पास one over log x plus log of log x, ऐसे। अब आगे plus d v over d x की अभी हमने वैल्यू निकाल के रखी थी, वो निकाली थी हमने, देखिए इक्वेशन नंबर फोर से वो वैल्यू थी two into log x into x power log x minus one.
और यही हमारा आंसर है इस क्वेश्चन का।
हमारा अगला क्वेश्चन है if y is equal to sine x power x minus sine inverse under root x, इसको हमने डिफ्रेंशिएट करना है और ये वैल्यू निकालनी है। तो देखिए यहाँ पर बीच में माइनस है, अगर ये दो टर्म के बीच में माइनस या प्लस हो तो हम लॉग नहीं ले सकते हैं, क्योंकि लॉग m प्लस एन का फॉर्मूला हमारे पास नहीं है, ना ही लॉग m माइनस एन का फॉर्मूला है। तो इसके लिए हमने क्या करना है, इस टर्म को और इसको अलग अलग से डिफ्रेंशिएट करना है। तो हम इस टर्म को पहले u के बराबर पुट कर लेंगे, put u is equal to sine x power x and v जो सेकंड टर्म है इसको भी हमने पुट कर लेना है, sine inverse under root x. अब इसकी differentiation करेंगे। अब यहां से देखिए y की वैल्यू क्या आएगी, u माइनस we. अब इसकी differentiation करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, d y over d x is equal to d u over d x minus d v over d x. ये differentiation with respect to x करनी है, तो हम इसको एक नंबर दे देते हैं। अब हम इसकी डेरिवेटिव निकालेंगे, मतलब इसकी डेरिवेटिव निकाल के यहाँ पुट करेंगे और इसकी डेरिवेटिव निकाल के यहाँ पुट करेंगे, फिर हमारा क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। तो अब हम यहाँ से शुरू करते हैं, u is equal to sine x power x। तो इसको कैसे सोल्व करना है, उसी तरह से जैसे पिछला क्वेश्चन किया, जब पावर हमारे पास वेरिएबल हो तो हम लॉग ले लेते हैं, taking log on both side. जब लॉग ले लेंगे तो क्या मिलेगा, log u is equal to log of sine x power x। Formula फिर वही, लॉग m पावर n जो बराबर होगा पावर बाहर n log m, तो लॉग u क्या मिलेगा, पावर x बाहर और लॉग के आगे साइन x आ जाएगा, लॉग ऑफ साइन x। अब यहां पर देखिए ये क्वेश्चन प्रोडक्ट रूल से सोल्व होगा आगे, क्योंकि यहां पर दो फंक्शन बन जाएंगे, एक ये है और log of sine x second. तो अब हम using product rule of differentiation, तो log u की क्या आएगी differentiation, one over u into, क्योंकि यहां पर x नहीं है इसलिए d u over d x लिखना जरूरी है। आगे प्रोडक्ट रूल से फर्स्ट फंक्शन, फिर differentiation of second function. Second है log sin x plus second function as it is लिखा जाएगा log of sin x into differentiation of x। अब यहां से देखिए वन ओवर, अब मैं u को यहां से हटा के यहां लिख दूंगा इस तरह से, और आगे क्या लिखा जाएगा x into इसकी differentiation log sin x की। तो log sin x की differentiation का मतलब है log के आगे जो भी लिखा गया है वो डिनोमिनेटर में one over sin x into log को छोड़ के जो भी बचेगा उसकी differentiation sin x बचेगा उसकी differentiation लिखनी है, plus log of sin x into इसकी differentiation वन आएगी। अब मैं इसकी differentiation भी यहीं लिख देता हूं, तो sin x की differentiation होगी cos x। अब अगले स्टेप में हम cos x over sin x को सिंप्लीफाई कर लेते हैं और u की वैल्यू जो ये है sin x power x और आगे x into यहां से हमें मिलेगा cot x plus log of sin x। इसको हम du over dx लिखेंगे और नंबर दे देंगे सेकंड। अब हम यहां से देखिए आगे dv over dx निकालेंगे यहां से, तो यहां का मतलब है हम v से शुरू करेंगे, v is equal to sine inverse x। तो इसकी differentiation हम log से भी शुरू कर सकते हैं या डायरेक्ट भी, हमें फॉर्मूला पता है du over dx, लेकिन वन ओवर v भी लिखना है पहले, वन हम डायरेक्ट इसकी differentiation लिखेंगे dv over dx और साइन इनवर्स x की differentiation हमें फॉर्मूला पता है जो होता है वन ओवर रूट के अंदर one minus x square, x यहाँ पर है अंडर रूट एक्स तो उसका स्क्वायर लिखेंगे। फिर बिना साइन इनवर्स के differentiation d d x of under root x, तो हम आगे लिखेंगे वन ओवर रूट के अंदर आएगा वन माइनस, यहां से अंडर रूट एक्स का स्क्वायर करेंगे तो सिर्फ एक्स बचेगा, इंटू वन ओवर इसकी डेरिवेटिव टू डिनोमिनेटर में अंडर रूट एक्स, यही इसकी डेरिवेटिव होगी। अब हम ये वैल्यू इसको तीन नंबर पुट कर लेंगे, तो फ्रॉम टू एंड थ्री इसकी वैल्यू भी और इसकी वैल्यू भी इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देंगे, तो हमें क्या मिलेगा, देखिए d y over d x, यहां से हमें मिलेगा ये d u over d x की derivative sine x power x और ब्रैकेट में रहेगा x cot x minus plus log of sine x, आगे माइनस है फिर ये सारा लिखा जाएगा, तो ये आएगा one over two under root x और यहां मिलेगा हमें वन माइनस एक्स। हमारा अगला क्वेश्चन है if y is equal to x power sine x plus sine x power cos x then what will be its differential. तो यहां पर देखिए पावर वेरिएबल है दोनों जगह, बीच में प्लस है, तो हमने इसको सब्स्टिट्यूशन करनी है पहले इसकी, फिर दो पार्ट में डिवाइड कर देना है और दोनों की अलग से differentiation करनी है। तो हम लिखेंगे यहां पर put u is equal to x power sine x and v is equal to sine x power cos x. अब y मिलेगा हमें, ये देखिए यहां से u plus v, अब इसकी differentiation करेंगे तो dy over d x ये हमें मिलेगा d u over d x plus d v over d x. इसको हमने एक नंबर मार्क कर लिया। उसके बाद हमें निकालना है d u over d x और फिर निकालना है d v over d x. तो यहां से देखिए डी यू कैसे मिलेगा, u है, हम सबसे पहले log ले लेंगे, तो log u is equal to log of x power sine x और फिर log u is equal to, हमने फॉर्मूला यूज करना है यहाँ पर log m power n जो बराबर होगा n log m, मतलब ये पावर बाहर आ जाएगी और आगे लिखा जाएगा log of x। अब देखिए यहां से एक फंक्शन ये हो जाएगा और दूसरा फंक्शन ये हो जाएगा। Differentiation करेंगे with respect to x using product rule.
जब प्रोडक्ट रूल यूज करेंगे तो हमें यहां से मिलेगा one over u into d u over d x और ये बराबर होगा। अब प्रोडक्ट रूल से first function differentiation of second, फिर writing second function as it is and multiplying it with the differentiation of first function. यहां देखिए d u over d x बचेगा और ये u इधर आ जाएगा, तो यहां मिलेगा हमें sine x into log x की differentiation होगी one over x plus log x as it is, sine x की differentiation आएगी कोस एक्स। अब इसको यहां पर u की वैल्यू हम पुट कर सकते हैं, तो आगे मैं यहीं पर ही पुट कर देता हूं इसको u की वैल्यू। तो u है यहां से देखिए x पावर साइन x और इसको हम नंबर दे देंगे दो, क्योंकि इसको हमने एक नंबर दिया है। अब यहां से v जो है here v is equal to sine x power cos x, तो क्या करेंगे, फिर से वेरिएबल पावर है, taking log on both sides. जब हम इसका log लेंगे तो हमें यहां से मिलेगा log v is equal to, ये पावर बाहर आ जाएगी, मैं डायरेक्ट स्टेप में कर रहा हूं, cos x into log of, अब की बार x की जगह sin x है, तो यहां से देखिए ये फर्स्ट फंक्शन एज्यूम किया जाएगा और ये सेकंड फंक्शन, फिर differentiation करेंगे इसकी, differentiating with respect to x using, अब कौन सा रूल, फिर से product rule, using product rule. तो जब प्रोडक्ट रूल यूज करेंगे तो हमें मिलेगा one over v into d v over d x. अब first function as it is, differentiation of second, और सेकंड है इस बार log ऑफ साइन एक्स, ये देखिए यहां तक, फिर प्लस अब की बार second function as it is लिखना है log ऑफ साइन एक्स, और इस बार differentiation करेंगे फर्स्ट फंक्शन की जो है कोस एक्स।
तो यहाँ अब ये हुई यहाँ से हट के राइट हैंड साइड में चला जाएगा ऐसे, और यहाँ क्या मिलेगा, cos x as it is रहेगा, और इसकी differentiation, अब देखिए इसकी differentiation थोड़ी मुश्किल है। कैसे, पहले इसको हम x के बराबर अज्यूम करेंगे तो ये बनेगा log x। Log x की differentiation होती है वन ओवर एक्स, और x की जगह यहाँ पर है sin x। अब मैं एक ही स्टेप में differentiation लिख रहा हूं इसकी। अब log हट जाएगा, उसके बाद sin x बचेगा और sin x की differentiation होगी cos x, फिर plus log of sin x into cos x की differentiation माइनस sin x। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो यहाँ से हमें मिलेगा dv over d x और v की वैल्यू हम पुट कर देंगे। यहाँ से v की वैल्यू क्या है, sin x power cos x, तो वही लिख देंगे sin x power cos x। और यहाँ से देखिए cos x over sin x हमें मिलेगा cot x, और ये cos x as it is, ये माइनस बाहर आएगा sin x के साथ, और आगे log of sin x, और इसको हम लिखेंगे equation number three. So putting the values of du over dx and dv over dx from equation number two and three in equation number 1, तो हमें मिलेगा dy over dx। तो देखिए अब हमें dy over dx मिलेगा। सबसे पहले हम du over dx की वैल्यू जो हमने निकाल के रखी है, देखिए इक्वेशन नंबर टू में x पावर sin x, फिर आगे है sin x over x plus log x into cos x, ये आ गई du over dx की वैल्यू, और ये आगे ये लिख देंगे, हमें मिलेगा आगे sin x power cos x into आगे है cot x into cos x, फिर माइनस ये है sin x into log of sin x, और ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
फ्रेंड्स, मैंने आपकी स्टडी के लिए बुक्स की कलेक्शन करके रखी है। आप ज़रूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो स्टोर का लिंक दिया है उसमें विजिट करें और अपने लिए डिस्काउंट के साथ बुक्स को परचेज करें।
हमारा अगला क्वेश्चन है, if y is equal to x power x into cos x plus x square plus one over x square minus one, हमें इसकी differentiation करनी है। तो यहाँ भी देखिए पावर वेरिएबल है तो हम log से इसको इजीली डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले इसको u के बराबर, इसको v के बराबर, क्योंकि यहाँ पर ये सम ऑफ टू टर्म्स हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे y is equal to u plus v, where अब की बार मैंने u and v पहले लिख दिया है, u is equal to x power x cos x and v is equal to x square plus 1 over x square minus 1। अब देखिए जब इसकी differentiation करेंगे तो हमें मिलेगा dy over dx और यहाँ से du over dx plus dv over dx, और इसको हम एक नंबर दे देंगे। अब यहाँ से इसकी differentiation निकालेंगे और यहाँ से ये differentiation मिलेगी। तो हम यहाँ से u is equal to x power x cos x, तो हम क्या करेंगे, पावर वेरिएबल है सो log ले लेंगे, taking log on both sides. हमें यहाँ मिलेगा log u is equal to log of x power x cos x। अब फॉर्मूला वही जो हम बार बार यूज कर रहे हैं, log into m power n, जो आएगा n log m, मतलब ये सारी की सारी पावर बाहर आएगी, x cos x into log x। अब देखिए यहां से यहां तक ये फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट फंक्शन हो जाएगा और ये सेकंड फंक्शन हो जाएगा और ये रहेगा log u। अब हमने differentiation करनी है, differentiating with respect to x, और देखिए इस बार फिर से प्रोडक्ट रूल, क्योंकि ये दो टर्म्स मल्टीप्लाई हुई है, तो हमें यहां से मिलेगा one over u and derivative of u with respect to x। अब first function as it is लिखा जाएगा, फिर प्रोडक्ट रूल में डेरिवेटिव आएगी सेकंड फंक्शन की, वो होगा log x। फिर सेकंड फंक्शन ये एज इट इज लिखा जाएगा और डेरिवेटिव आएगी फर्स्ट फंक्शन की x cos x की। इसके बाद देखिए x cos x as it is, derivative आएगी log x की, log x की डेरिवेटिव हमें पता है one by x plus log x ऐसे ही लिखेंगे इसकी डेरिवेटिव। अब ये फिर से प्रोडक्ट रूल से, क्योंकि यहाँ पर दो फंक्शन हैं और दोनों की मल्टीप्लिकेशन है, तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं इसको first function derivative of second, जो कि आएगी minus sine x, cos x की derivative minus sine x plus second function as it is और एक्स की डेरिवेटिव होगी वन। अब इसके बाद देखिए ये एक्स और ये एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो यहां से du over d x मिलेगा, ये u यहां चला जाएगा, मतलब ऐसे, और हमें मिलेगा cos x plus log x, और ये x मल्टीप्लाई हो जाएगा तो x यहां आएगा और ये माइनस बाहर, तो माइनस यहां, और आगे है sin x। अब फिर इस log x के साथ यहां मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हमें मिलेगा log x cos x। अब इस u की वैल्यू हम पुट कर सकते हैं यहीं पर ही, तो जब हम यहां पर ही इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो ये आएगा x cos x, और इसको हम टू नंबर मार्क कर लेंगे। अब यहां से हमने v, जो देखिए ये है v हमारा x square plus one over x square minus one, इससे इसकी डेरिवेटिव करके d v over d x find out करना है। अब इसके बाद देखिए इसकी differentiation हम दो तरीकों से कर सकते हैं, एक तो या तो कोशेंट रूल से या फिर लॉग लेके। तो मैं आसान से तरीके से करता हूँ कोशेंट रूल से। अगर f x g x over h x लिखा जाए जहां पर h x is not equal to zero, तो इसकी डेरिवेटिव क्या आती है, ये फॉर्मूला है हमारे पास, एच एक्स डिनोमिनेटर में जो है वो वैसे ही लिखेंगे लेकिन उसका स्क्वायर करके। अब इसी एच एक्स को न्यूमिनेटर में लिख देंगे और जो डिनोमिनेटर में पहले से है उसकी differentiation, फिर माइनस लगाएंगे। अब जी एक्स को जो न्यूमिनेटर में है उसको एज इट इज लिखेंगे और डिनोमिनेटर की differentiation करेंगे, तो यहां से हमें मिलेगा d v over d x is equal to, इसका होल स्क्वायर आएगा ऐसे, फिर यही ऊपर लिखा जाएगा न्यूमरेटर में एक्स स्क्वायर माइनस वन और इसकी differentiation टू एक्स आएगी, फिर माइनस। अब ये देखिए इसकी differentiation आएगी अब, लेकिन ये एज इट इज लिखा जाएगा। मतलब क्या हुआ, पहले ये हमने ऐसे लिखा इसकी differentiation की, अब इसको ऐसे लिखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस वन और इसकी differentiation करेंगे टू एक्स। तो यहाँ भी टू एक्स है, यहाँ भी टू एक्स है, हम टू एक्स कॉमन ले लेंगे और हमें मिलेगा एक्स स्क्वायर माइनस वन और यहाँ से minus x square minus one, ये एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर खत्म हो जाएगा और x square minus one whole square denominator में। तो यहाँ से न्यूमिनेटर से अल्टीमेटली हमें मिलेगा minus one minus one minus two multiply होके माइनस फोर एक्स और यहाँ x square minus one whole square, ये आएगा d v over d x. इसको लिखेंगे हम इक्वेशन नंबर थ्री। हम इसी क्वेश्चन को लॉग लेके भी कर सकते थे, तो लॉग के बाद लॉग एम ओवर एन, मतलब log m minus log n, फिर इसकी differentiation, फिर इसकी differentiation, आंसर वैसे भी यही मिलना है। तो हम ये इक्वेशन नंबर टू और थ्री दोनों को पुट कर देंगे इक्वेशन नंबर वन में और हमें मिलेगा d y over d x. यहाँ ये इक्वेशन पुट कर देंगे x power x cos x into, यहाँ देखिए यहाँ log x है, यहाँ log x है, मैं log x कॉमन ले रहा ले लेता हूँ यहाँ से, तो मुझे यहाँ से मैं पहले ये टर्म लिखता हूँ cos x और यहाँ से माइनस एक्स। अब उसके बाद देखिए साइन भी है साथ में, तो साइन एक्स और ये टर्म बची लास्ट में इसको लिख देते हैं। उसके बाद यहाँ से minus four x over x square minus one whole square, और ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। हम चाहें तो यहां से देखिए यहां भी cos x है, यहां भी cos x है, यहां से cos x कॉमन लेके तो यहां से हमें क्या मिलेगा log x, यहां से देखिए इस टर्म से और यहां से वन, और ये टर्म अलग हो जाएगी minus x sine x log x. Answer ऐसे भी लिखा जा सकता है। हमारा अगला क्वेश्चन है if y is equal to x cos x power x plus x sin x power one by x, इसको हमने डिफ्रेंशिएट करना है।
अब यहाँ क्या करेंगे, फिर से प्लस है, पावर वेरिएबल है, तो हम जैसे पहले के क्वेश्चन किए वैसे ही करेंगे, u and v suppose करके, वेयर u ये फंक्शन होगा, u is equal to x cos x power x, और v मिलेगा हमें x sin x power one by x. तो देखिए फिर d y over d x हमें मिलेगा तो d u over d x plus d v over d x, इसको हम इक्वेशन नंबर एक रखेंगे। फिर यहां से शुरू करके u is equal to x cos x power x, यहां से इसकी डिफ्रेंशिएट करेंगे, इसकी differentiation करेंगे और ये वैल्यू निकालेंगे। तो देखिए यहाँ कैसे करना है, पावर वेरिएबल है तो हम log ले लेंगे, take log on both side. जब log लेंगे तो यहां से हमें मिलेगा log u is equal to log of x cos x power x। अब फॉर्मूला वही log m power n जो बराबर होता है n log m, यहां भी वैसे ही होगा, पावर बाहर आएगी ये और आगे लिखे जाएगा log of product of two function जिसमें x and cos x है। अब यहां से देखिए, ये मैं हटा देता हूं यहां से, तो यहां हमें मिलेगा फिर log of u। अब differentiation करनी है इसकी, तो हम लिखेंगे differentiating with respect to x। तो यहां से क्या मिलेगा, one over u d u over d x is equal to, अब देखिए फिर से प्रोडक्ट रूल, लेकिन इस बार फर्स्ट फंक्शन ये होगा और ये सारे का सारा यहां तक सेकंड, क्योंकि log के अंडर है ये x इंटू कोस एक्स। तो differentiation में प्रोडक्ट रूल हमें पता है, हमने कई बार यूज किया है इसको। तो यहां आएगा फर्स्ट फंक्शन, फिर डिफरेंशिएशन ऑफ सेकंड, सेकंड है log of x cos x।
फिर ये सेकंड एज इट इज लिखा जाएगा log x cos x ऐसे। और अब डेरिवेटिव करेंगे जो फर्स्ट फंक्शन है, जो है हमारा ये देखिए x, इसकी डेरिवेटिव। उसके बाद हम u को राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर देंगे तो u मिलेगा हमें ऐसे x, फिर इसकी डेरिवेटिव। अब ये फिर से प्रोडक्ट रूल यूज करेंगे यहां पर, सॉरी, अब इसकी डेरिवेटिव करेंगे तो ये क्या है, log फंक्शन है, और log की डेरिवेटिव क्या होती है, यहां से आगे जो भी लिखा गया है वो x, मतलब ये एक फंक्शन एज्यूम होगा, और जब यहां पर log है तो डेरिवेटिव करेंगे तो डिनोमिनेटर में चला जाएगा x cos x into, अब करेंगे हम डेरिवेटिव विदाउट log जो होगा x cos x, step by step, फिर log x cos x into इसकी डेरिवेटिव आएगी वन। तो अगले स्टेप में देखिए du over dx, ये x ये x कट गया, हमें मिलेगा one over cos x into, ये देखिए प्रोडक्ट रूल, तो फर्स्ट फंक्शन, अब इसकी डेरिवेटिव माइनस साइन x, फिर प्लस, अब देखिए cos x लिखा जाएगा और x उसकी डेरिवेटिव आएगी वन। यहां तक तो हो गया। अब आगे as it is log of x cos x और ये यहां तक। अब आगे देखिए u की वैल्यू हम पुट करेंगे x cos x power x। यहां देखिए इस वन बाई cos x के साथ जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये sin x over cos x हमें टेंजेंट x मिलेगा, means minus x tangent x पहली टर्म से। जब दूसरी टर्म में मल्टीप्लाई करेंगे तो cos x cos x खत्म हो जाएगा, हमें मिलेगा वन। और ये last term log of x cos x ऐसे ही लिखी जाएगी और इसको लिखेंगे हम इक्वेशन नंबर टू। ये यहाँ पर इक्वेशन नंबर वन में इसकी वैल्यू पुट करेंगे। अब है v, जो हमने सपोज करके रखा था x sin x power one by x, तो यहाँ पर इसके लिए भी हम वैसे ही करेंगे क्योंकि पावर वेरिएबल है, so taking log on both side. जब log लेंगे तो हमें मिलेगा log v is equal to log of x sin x power one by x. Formula फिर वही log m power n जो बराबर होता है n into log m, मतलब ये पावर यहां से हटके बाहर आ जाएगी, तो यहाँ वन बाई एक्स ऐसे लिखा जाएगा। अब ये log के आगे सारे का सारा फंक्शन है यहाँ पर, मतलब ये हमारा फर्स्ट फंक्शन हुआ और ये सारा सेकंड फंक्शन आया। तो इसकी differentiation कैसे करनी है, differentiating with respect to x, हमें मिलेगा one over v into d v over d x बराबर है। अब देखिए फिर से product rule, first function product rule, first function into derivative of second, तो सेकंड है इस बार log of x sine x, ऐसे फिर सेकंड को ऐसे ही लिखना है as it is, log of x sine x into differentiation अब आएगी फर्स्ट की, तो यहां देखते हैं d v over d x, v को मैं ट्रांसफर कर रहा हूं इस साइड, हमें मिलेगा वन बाई एक्स इंटू, अब इसकी डेरिवेटिव देखिए log है, ये सारा log के आगे है और log की डेरिवेटिव का मतलब है वन ओवर log के आगे जो भी फंक्शन लिखा गया है, तो यहाँ है x sine x, x sine x, और अब बिना log के तो अगले स्टेप में differentiation करेंगे x sin x की, जब log हट जाएगा, ये log हटेगा तो इसकी derivative plus log x sine x, इसकी derivative minus one over denominator में एक्स स्क्वायर होता है। सो अब देखिए v into यहां भी x है यहां भी x है, मतलब हुआ one over x square sine x, इसकी डेरिवेटिव अब करेंगे फिर से प्रोडक्ट रूल यूज, ये फर्स्ट फंक्शन आएगा और ये आएगा साइन एक्स सेकंड, तो फर्स्ट फंक्शन इसकी डेरिवेटिव साइन एक्स की मिलेगी कोस एक्स, फिर second function as it is लिखा जाएगा और x की डेरिवेटिव आएगी one plus log of x sine x, और ये देखिए प्लस, ये माइनस है, ये यहां पर एडजस्ट हो जाएगा और एक्स स्क्वायर जो है वो डिनोमिनेटर में ऐसे, यहां भी एक्स स्क्वायर है यहां भी एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर को हम बाहर लिख देते हैं ऐसे, और v जो v है वो है x sin x, ये हमने सपोज करके रखा है पावर वन बाई एक्स, ये एक्स स्क्वायर हमने बाहर रख लिया है, यहाँ से भी और यहाँ से भी। फिर बचेगा हमारे पास साइन एक्स, इसके साथ इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो cos x over sine x हमें मिलेगा कोट एक्स, और ये एक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा इस तरह से, प्लस जब इस साइन एक्स के साथ यहाँ मल्टीप्लिकेशन होगी तो हमें मिलेगा वन माइनस यहाँ से log x sine x ही मिलेगा। इसको हम इक्वेशन नंबर तीन मार्क करेंगे और इक्वेशन नंबर टू एंड थ्री से इक्वेशन नंबर वन में d u over d x and d v over d x की वैल्यू पुट कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा ultimately d y over d x जो हमने निकालना है इक्वेशन नंबर टू से हमें मिला था x cos x power x और आगे मिला था one minus x tangent x, मैं इसको रीअरेंज करके लिख रहा हूं, plus log x cos x. अब अगली टर्म, अगली टर्म ये है हमारे पास, प्लस डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स साइन एक्स, इस सारे की पावर है वन बाई एक्स और फिर ब्रैकेट में ये है, इसको फिर से रीअरेंज करके लिख रहा हूं मैं, एक्स कोट एक्स और इस वन को पहले लिख देता हूं मैं, वन प्लस आगे ये term minus log of x sine x, और ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। देखिए इन दोनों में फर्क क्या है, यहाँ x cos x है तो यहाँ x sin x है, यहाँ पावर x है, यहाँ वन बाई एक्स है। अंदर देखिए one minus x tan x है, यहाँ one plus x cot x है और इधर log x cos x है तो यहाँ पर minus log x sin x है। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो जिसमें हमने Logarithmic Differentiation का यूज करके differentiation निकाले। मुझे पूरी उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ आ गए होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। अगर आपने ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज के ऊपर देखी है तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Dhiman Rajesh Dhiman को सब्सक्राइब करके रखिए तथा बेल आइकन प्रेस करके ऑल दबा दीजिए ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।